सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS क्लास टेंथ के अंतर्गत जो सामाजिक विज्ञान विषय दे रखा है, यानी Social Science सब्जेक्ट है, जिसका कोड 213 है, तो उसका हम बफरिकेशन देखेंगे कि सिलेबस का बफरिकेशन किस तरह से किया गया है, यानी पाठ्यक्रम का विभाजन कैसे किया गया है। क्योंकि आपके सामाजिक के अंदर 27 चैप्टर दे रखे हैं, तो 27 चैप्टर ही आपके मेन एग्जाम में नहीं आएंगे। तो अधिकतर स्टूडेंटों को भी पता ही नहीं है, तो वो पूरे के पूरे 27 पार्ट पढ़ रहे हैं। तो आपको 27 पार्ट नहीं पढ़ने हैं, इसमें सिर्फ आपके जो है 16 चैप्टर ही दे रखे हैं मेन एग्जाम में, वही आपको पढ़ने हैं। क्योंकि जो बाकी के 12 चैप्टर है, यानी कि टीएमए के अंतर्गत 40% आपका पाठ्यक्रम, यानी 12 चैप्टर, 27 में से 12 चैप्टर आपके टीएमए में आ गए। जो टीएमए में जो चैप्टर आ गए हैं वो मेन एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे, और बाकी जो चैप्टर है, जो 60% सिलेबस है जिसके अंतर्गत आपके 16 चैप्टर आते हैं, वो आपके मेन एग्जाम में पूछे जाएंगे, उन्हीं में से मेन एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। तो इस वीडियो में हम एक तो ये बफरिकेशन देखेंगे, दूसरा आपका क्वेश्चन का जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसका पैटर्न क्या रहेगा वो हम देखेंगे। क्योंकि जैसे पहले पेपर आता था वैसा अभी पेपर नहीं आएगा, क्योंकि बफरिकेशन करने के बाद में पेपर जो क्वेश्चन पेपर है उसका कुछ पैटर्न भी चेंज हुआ है। ठीक है, तो किस तरह से पैटर्न आएगा, वो कितने नंबर का आएगा और कौन-कौन से प्रश्न कितने कितने नंबर के आएंगे, वो हम इसमें जो है इस वीडियो के अंतर्गत देखेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए, सामाजिक विज्ञान विषय है वो मैंने सारांश रूप में सारे चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं, तो उसकी अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो वहाँ आप सारांश रूप में देख सकते हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी हम जल्दी लेके आ जाएंगे। ठीक है, तो उसमें तो मैंने सारे चैप्टर पढ़ा रखे हैं। ठीक है, तो वो सारे चैप्टर आपको नहीं पढ़ने हैं। हालांकि सिलेबस कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सिलेबस तो सेम टू सेम है, बस आपके पाठों का विभाजन कर दिया है कि ये पार्ट तो आपके टीएमए में है जो मेन एग्जाम में नहीं आएगा, ये चैप्टर आपके मेन एग्जाम में आने वाले। तो जो चैप्टर मेन एग्जाम में आने वाले हैं वही आप पढ़िए, सारे चैप्टर मत पढ़िए, अपना समय बर्बाद ना कीजिए। तो देखिए, ये जो चैप्टर है ये मेन एग्जाम के है, तो जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं उनको तो कुछ दिक्कत नहीं है, वो देख के इंग्लिश, ये इंग्लिश मीडियम में ही पब्लिकेशन दे रखा है, तो उसमें से देख के आप कर सकते हो। Hindi मीडियम वाले जो स्टूडेंट हैं उनको मैं इसका Hindi अनुवाद करके बता दूंगी कि कौन कौन सा चैप्टर में कौन कौन सा उनका नाम है। तो देखिए, आपके लेसन नंबर 3 है मॉडर्न वर्ल्ड वर्ल्ड फर्स्ट, जो कि आधुनिक विश्व फर्स्ट है। लेसन नंबर 4 है आधुनिक विश्व द्वितीय। लेसन नंबर 5 है भारत पर ब्रिटिश शासन का प्रभाव, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक, 1757 से 1857। ठीक है, लेसन नंबर 6 जो है वो है औपनिवेशिक भारत में धार्मिक और सामाजिक जागृति। लेसन नंबर 7 है जो है आपके ब्रिटिश शासन का लोकप्रिय प्रतिरोध, तो ये जो है ब्रिटिश रूल के बारे में उसमें बता रखा है। लेसन नंबर 8 है जो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इंडियन नेशनल मूवमेंट। तो ये लेसन नंबर आठ है और लेसन नंबर नौ आपको पढ़ना है, जिसके अंतर्गत दे रखा है फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, यानी कि भारत की, भारत का भौतिक विज्ञान, ठीक है। लेसन नंबर टेन है क्लाइमेट, जो जलवायु से संबंधित चैप्टर है, तो इसका पाठ का नाम जलवायु रहेगा, Hindi में और इंग्लिश में क्लाइमेट रहेगा। लेसन नंबर तेरह आपको पढ़ना है, जो कि है परिवहन और संचार यानी ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, तो इसके बारे में बता रखा है चैप्टर में। फिर है लेसन नंबर सोलह, जो है आपके मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य यानी fundamental rights and fundamental duties, तो इसके बारे में इसमें बता रखा है। लेसन नंबर उन्नीस है जो है राज्य स्तर पर शासन यानी governance at the state level, और लेसन नंबर बीस है governance at the union level यानी कि संघ स्तर पर राज्य शासन, संघ स्तर पर शासन किस तरह से करेंगे वो है। फिर लेसन नंबर इक्कीस है जो है राजनीतिक दल और दबाव समूह। तो इस तरह से आपको ये चैप्टर दे रखे हैं सोलह, तो इन सोलह चैप्टर को ही आपको पढ़ना है। इन सोलह चैप्टर के बारे में मैंने अच्छे से सारांश रूप में पढ़ा रखा है, तो आप सारांश वाले चैप्टर भी पढ़ोगे तो भी आपका चैप्टर क्लियर हो ही जाएगा, लेकिन अगर आप पाठों को पढ़ते हो तो और भी अच्छी बात है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपके पाठों का बफरिकेशन, पाठ्यक्रम का विभाजन। तो सारे चैप्टर आपको ना पढ़ के बस यही चैप्टर आपको पढ़ने हैं, है ना। तो अब देखते हैं, तो ये जो मैं बफरिकेशन है वो टेलीग्राम पर मैं डाल दूंगी, Jahnavi Education Hub के नाम से टेलीग्राम है वहाँ मैं डालूंगी। अगर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो आप NIOS की साइट पर जाकर जो स्टडी मटेरियल है वहाँ आप सामाजिक विज्ञान का जो है सब्जेक्ट खोलिएगा, वहाँ ऊपर ऊपर बफरिकेशन दे रखा है, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। अब हम देखते हैं इसका क्वेश्चन पेपर कैसा आएगा, जो अभी नए पैटर्न के अनुसार रहेगा। तो देखिए ये जो क्वेश्चन सैम्पल क्वेश्चन पेपर दे रखा है, तो ये सैम्पल क्वेश्चन पेपर इस तरह से आएगा। ये देखिए ये सौ नंबर का आपका जो है पेपर है, और ये जो पेपर है वो आपके तीन घंटे में होगा, यानी कि आपको समय तीन घंटे मिलेंगे, है ना, और हंड्रेड नंबर का आपका ये क्वेश्चन पेपर होगा। अब देखिए ये जो सैम्पल पेपर है वो इस तरह से रहेगा, है ना। टोटल आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर टोटल इक्यावन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, है ना, और सारे क्वेश्चन करना अनिवार्य रहेगा। और क्वेश्चन का जो तरीका रहेगा उस तरह से रहेगा। देखो क्वेश्चन नंबर वन से लेकर ट्वेंटी तक है, यानी बीस क्वेश्चन है वो आपके मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन रहेंगे, यानी एमसीक्यू रहेंगे। चार ऑप्शन उसमें दिए जाएंगे, चार ऑप्शन में से आपको आंसर चुनना होगा, ठीक है। और प्रत्येक क्वेश्चन का जो है ना मार्किंग है वो एक नंबर की रहेगी, ठीक है। तो इस तरह से आपको इस क्वेश्चन को करना है। तो एक से लेकर ट्वेंटी क्वेश्चन जो है और आपके एमसीक्यू रहेंगे, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर इक्कीस से लेकर पैंतीस तक है वो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, जो कि दो मार्क के रहेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा।
ठीक है, तो इस तरह से आपके कहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे, जिसमें ये सारे क्वेश्चन करना, अटेम्प्ट करना ज़रूरी है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अंदर भी आपके दो सब दो पार्ट रहेंगे क्वेश्चन में। तो प्रत्येक जैसे दो नंबर का एक क्वेश्चन है तो उसमें भी कुछ दो चीज़ें पूछ ली तो एक एक नंबर की चीज़ें हो गई, है ना, एक एक नंबर का वो आंसर हो गया, इस तरह से है। तो ये हो गया आपका ए पार्ट। ठीक है, तो ए पार्ट और बी पार्ट यानी ए सेक्शन और बी सेक्शन दोनों के अंतर्गत आपके पेपर का डिवाइडेशन किया गया है। फिर है आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी वन यानी छत्तीस से लेकर इकतालीस नंबर तक जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, जो कि दो नंबर के रहेंगे। ठीक है, और ये जो तीस से पचास वर्ड में इनका आंसर आपको लिखना पड़ेगा, जो आपके लघुतात्मक वेरी शॉर्ट के अंदर जिसके बहुत अति लघुतात्मक प्रश्न आते हैं, जो एक लाइन में दो लाइन में जिसका आंसर लिखना होता है। फिर है क्वेश्चन नंबर बयालीस से लेकर सैंतालीस तक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे, जिसका आंसर आपको पचास से अस्सी वर्ड में देना पड़ेगा। ठीक है, यानी पचास से अस्सी शब्दों में आप उसका आंसर दीजिए, जो लघुतात्मक प्रश्न के अंतर्गत आते हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस से लेकर उनचास स्किल मैप बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, जिसके अंतर्गत आपको जो है प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का रहेगा, जिसमें आपको जो है आ, कोई नक्शा दे दिया गया, मैप दे दिया गया, मैप के अंतर्गत जैसे भारत का नक्शा दिया, ठीक है, भारत का नक्शा दिया, पूछा गया बताओ इसमें हिमालय की श्रेणियों के अंदर कोई नाम पूछ लिया, शिवालिक की श्रेणी कहाँ पर है, या फिर आपको है ना भारत के नक्शे में किसी नदी का नाम पूछ लिया कि बताओ नदियाँ कहाँ से बहती है, तो इस तरह से क्वेश्चन उसमें पूछे जाएंगे। तो नक्शे की आपको अच्छे से तैयारी करके जानी है। तो भारत के नक्शे के अंतर्गत या वो वर्ल्ड का नक्शा दे दिया, उसमें कोई क्वेश्चन आपको पूछा और उसमें वो वो क्वेश्चन आपको दर्शाना है, वो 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 स्थान आपको दर्शाना है। तो इस तरह से मैप से संबंधित यानी मानचित्र से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। फिर है क्वेश्चन नंबर जो पचास से लेकर इक्यावन, ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेगा, जो जिसका आंसर आपको अस्सी से लेकर एक सौ बीस शब्दों में करना होगा और ये प्रत्येक क्वेश्चन जो है छः नंबर का होगा, क्योंकि निबंधात्मक क्वेश्चन रहेगा, निबंधात्मक उसका आंसर लिखना है आपको। तो इस तरह से आपका जो है क्वेश्चन पेपर दे रखा है। तो ये क्वेश्चन पेपर के अंदर पेपरों क्वेश्चन को डिवाइडेशन किया गया है, तो इसको आप अच्छे से देख सकते हो। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे समझ ही जाएंगे, मैंने Hindi मीडियम वालों को भी Hindi में करके समझा दिया है। ठीक है, अब आगे देखिए, ये है आपका क्वेश्चन पेपर, इस तरह से आएगा। ठीक है, ये सैम्पल क्वेश्चन पेपर है, आप इसकी भी तैयारी कीजिएगा। जरूर नहीं है कि यही क्वेश्चन आए, ये एक तरह से सैम्पल है कि इस तरह से ढांचे में बन के आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, जिसको आपको इसी तरह से तैयारी करनी है। तो ये देखो क्वेश्चन नंबर वन से लेकर ट्वेंटी तक ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन रहेगा। देखो ये पूछा ना, ये ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है, इसमें चार ऑप्शन दे दिए, चारों में से कोई भी एक आंसर इसका रहेगा, ये एक नंबर का मार्क्स इसका है। तो इस तरह से वन से लेकर ट्वेंटी तक इस तरह से क्वेश्चन रहेंगे। अब देखो कुछ क्वेश्चन इस तरह से भी आएंगे, है ना। अब कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, दोनों ही करके आ जाते हैं, तो ऐसे नहीं करना है, है ना। क्वेश्चन नंबर दो देखिए आप, तो इस तरह के क्वेश्चन अगर आते हैं वहाँ और आता है या अथवा आता है, Hindi मीडियम वालों के लिए अथवा आएगा, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए और आएगा। तो इसका मतलब होता है ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दोनों में से आपको क्या करना है, एक ही क्वेश्चन आपको करना है, दोनों क्वेश्चन आपको नहीं करने। ठीक है, या तो आपको ये आता है तो ये कीजिए, ये आता है तो ये कीजिए, दोनों नहीं करके आए हो गया करके आना आप, वरना नंबर नहीं मिलेंगे।
तो इस चीज़ का ध्यान रखना, कहीं कहीं पे इस तरह के क्वेश्चन दे रखे होंगे। आ, तो इस तरह से देखो ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, चारों में से एक इसका आंसर है, ठीक है। इसी तरह से ये वाला क्वेश्चन देखिए आप, अब यहाँ पर देखो और भी दे दिया, तो आपको या तो फिर ये कीजिए या फिर ये कीजिए, तो इस तरह से आपको करना है। तो ये इस तरह से क्वेश्चन पेपर का पैटर्न रहेगा। ये देखिए, तो एक से लेकर बीस तक आपके ऑब्जेक्टिव रहेगा। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन दे दिया है ना, हिमालय की श्रेणी दे रखी है। अब यहाँ पर पर्वतों के नाम पूछ लिए गए कि कंचनजंगा कहाँ पर है, कंचनजंगा है ये कौन सा है, ठीक है, जो पिक पॉइंट पर है, है ना। हिमालय की सबसे हाईएस्ट चोटी कौन सी है वो यहाँ पर पूछा गया है। तो हमें पता ही है हिमालय की जो सबसे हाईएस्ट चोटी इंडिया के अंतर्गत है वो है कंचनजंगा। एवरेस्ट जो है नेपाल के अंतर्गत आ जाता है। चलो आगे देखते हैं। अब ये देखिए, तो इस तरह से रिवर के बारे में पूछ लिया गया। यहाँ पर देखिए रिवर है, भारत का नक्शा दे दिया, रिवर के बारे में पूछा गया है, है ना। अब ये देखिए ये क्वेश्चन इस तरह से बीस क्वेश्चन आपके आ, कोई नक्शा देकर मैप देकर पूछा जाएगा, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। अब देखो, अब बीस के बाद में क्वेश्चन नंबर इक्कीस से लेकर आगे तक जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके इस तरह से क्वेश्चन रहेंगे, है ना। इसमें खालिस्तान वाले, रिकिस्तान वाले, ये रिकिस्तान वाले क्वेश्चन हो गए, ठीक है, जिसमें आपको रिकिस्तान की पूर्ति करनी है। इन्हीं में से कोई आंसर देख के आपको इसमें लिखना होगा, यानी कि दो तीन ऑप्शन दे दिए जाएंगे और आपको रिकिस्तान की पूर्ति करनी है। तो मिलान वाले हैं, रिकिस्तान वाले हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से रिकिस्तान वाले क्वेश्चन है, है ना। खालिस्तान की पूर्ति आपको करनी है, तो आपको पेपर करते हुए आपको प्रश्न नहीं उतारना है, आपको डायरेक्ट आंसर लिखना है। जैसे मान लो क्वेश्चन नंबर पच्चीस कर रहे हो तो आप डालोगे आंसर नंबर पच्चीस, ठीक है, या आंसर नंबर पच्चीस और आंसर नंबर पच्चीस का जो फर्स्ट है, और क्रम यही रखना, क्वेश्चन क्रम आपको यही रखना है, अपने मन से एक दो तीन नहीं डालने हैं। जो रोमन संख्या में क्वेश्चन का नंबर दे रखा तो आपको रोमन संख्या में ही लिखना है। अब इसका आंसर आपको मान लो ये है, ठीक है, मान लो ये है, तो आप इसका आंसर फिर इस तरह से खालिस्तान लिख के और इसका आंसर इस तरह से लिख दिया। तो ये आपको इस तरह से आपको क्वेश्चन का आंसर लिखना है। आपको क्वेश्चन का पेपर नहीं उतारना है, ना ही क्वेश्चन उतारना है, क्योंकि आंसर लिखने के तीन घंटे हैं आपके पास, न कि क्वेश्चन उतारने के। तो आप डायरेक्ट आंसर लिखिएगा, क्वेश्चन नंबर जो दे रखा वही डालिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपके ये रिकिस्तान वाले पूछे जाएंगे, मिलान वाले हैं, है ना, तो मिलान वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देखो इसमें वन वर्ड में क्वेश्चन देना, आंसर देना है आपको। ये क्वेश्चन कुछ आ गए जिसको आपको किसी दो क्वेश्चन के आंसर आपको वन वर्ड में देना है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि कोई क्वेश्चन इस तरह से आ गया और इसमें देखना कि कितने क्वेश्चन के आंसर मुझे लिखने हैं। जैसे answer the following question in one word, any answer any two, यानी किसी दो के आंसर देने हैं। अब आपको यहाँ पर चार क्वेश्चन दे रखे हैं, लेकिन आपको इनमें से किसी दो के ही आंसर आपको देने हैं, सारे नहीं देने हैं। कई स्टूडेंट कर देते हैं, सारे कर देंगे टप्पा मार के, जो भी जैसे भी उनको आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं करना वरना आपको नंबर नहीं मिलेंगे। तो अब की बार पेपर देते हुए आपको विशेष ध्यान रखना है कौन सा, कौन से क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन के आंसर मुझे देने हैं, ठीक है, तो कन्फ्यूज नहीं होना है। तो अभी देखो लिखा हुआ भी है वन इंटू टू, मतलब कि प्रत्येक क्वेश्चन के दो नंबर, एक नंबर मिलेगा, है ना। दो नंबर का ये है, तो आप इन दोनों में से इन चारों में से कोई भी दो क्वेश्चन करोगे तो एक क्वेश्चन के आंसर का आपको एक नंबर मिलेगा। तो इस तरह से आपको थोड़ा पेपर का ध्यान रखना है, क्वेश्चन का निर्देश अच्छे से पढ़ना है कि निर्देश में क्या दे रखा है।
और आपको पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा भी दी जाएगी, <clears throat> जिसके अंतर्गत आप ओनली Question Paper पढ़ोगे कि Question Paper किस तरह से आया है, क्वेश्चन किस तरह से दिए गए हैं, तो आपको उसमें आंसर नहीं लिखना, ओनली आपको क्वेश्चन का पेपर पढ़ना है और Question Paper पढ़ना है, पेपर को समझना है, आंसर क्वेश्चन को समझना है किस तरह से आपको पैटर्न उसमें दिया हुआ है। क्योंकि अभी Question Pattern जो चेंज किया है तो इसलिए से थोड़े स्टूडेंट को पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा जो है बोर्ड दे रहा है NIOS बोर्ड, ताकि वो Question Paper को पढ़ पाए, समझ पाए, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। और जहाँ और दे रखा है, जैसे मान लो आप देखो यहाँ पर भी और आ गया थर्टी नाइन क्वेश्चन में ये ये ये, तो दोनों नहीं करने हैं, दोनों में से एक क्वेश्चन आपको करना है। तो ये इस तरह से क्वेश्चन का पैटर्न आपका रहेगा। इंग्लिश मीडियम में है लेकिन Hindi मीडियम वाले बच्चे से समझ पा रहे हैं, ये मैं समझ रही हूँ कि जैसे मैं समझा रही हूँ बस आपको पढ़ते जाना है क्वेश्चन, ठीक है। क्योंकि बफरी के ये क्वेश्चन का पैटर्न भी इंग्लिश मीडियम में ही दे रखा है आपके इसमें, तो इस तरह से Question Pattern आपका आएगा, ठीक है। अब देखिए अभी इसमें आंसर इसके दे रखे हैं, ये तो आपका सैम्पल पेपर इसलिए आंसर भी यहाँ पर दे रखा है, है ना, ठीक है। तो ये इसके आंसर तो सैम्पल पेपर के अंतर्गत दे रखा है, लेकिन आपको सैम्पल पेपर को ही देखते हुए अपना पेपर की तैयारी करनी है, इसी तरह से आपको तैयारी करके जानी है। अब हम देखते हैं Marking Scheme कि किस तरह से मार्किंग इसकी की गई है। तो अभी मैंने आपको इक्यावन क्वेश्चन बताए हैं और कौन कौन से क्वेश्चन कितने कितने नंबर के हैं, ठीक है, वही बताया। और ये आपके पेपर में लिखा हुआ भी आएगा, आपके पेपर के ऊपर भी सारे निर्देश लिखे हुए आएंगे। अब देखो ये आपके है ना Question Paper डिजाइन बता रखा है यहाँ पर कितने कितने नंबर का क्या पूछा जाएगा। तो इस तरह से आपके हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड प्रतिशत है ना, हंड्रेड नंबर के आपका Question Paper आएगा, जिसके अंतर्गत आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ये देखो ट्वेंटी है number of question, twenty question पूछे जाएंगे जो ऑप्शनल वाले सब्जेक्ट हो गए, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप हो गए, जिसमें आपको चार ऑप्शन चुनना होगा जो मैंने अभी बताया है आपको। और प्रत्येक क्वेश्चन वन मार्क का होगा, इस तरह से बीस नंबर का तो ये होगा। फिर आपके पंद्रह जो क्वेश्चन है वो कैसे विथ टू सब पॉइंट, यानी दो दो शब्दों में उत्तर देना है, है ना, दो पॉइंट आपको करने हैं, या फिर उसमें क्या आएगा पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसमें से कुछ क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, ठीक है, या फिर तो fill in the blank blank दे दिया जाएगा, खाली स्थान है, मैच करने वाले हैं, कॉलम को मिलाने वाले हैं, यहाँ पर कुछ दे दिया, ठीक है, और फिर इधर कुछ इधर दे दिया, कुछ इधर। तो जैसे मान लो यहाँ पर स्थानों के नाम दे दिया, यहाँ पर नदियों के नाम दे दिया, बताओ कौन सी नदी कौन से स्थान से संबंधित है, इस तरह से पूछ लिया, तो मिलान वाले आ गए, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन की तैयारी करनी है। फॉल्स और ट्रू यानी सत्य और असत्य कि बताओ ये वाक्य सत्य है या असत्य है, तो इस तरह से क्वेश्चन उसमें पूछा जाएगा। फिर है तो ये पंद्रह क्वेश्चन हो जाएंगे। फिर है वेरी शॉर्ट आंसर, यानी कि छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क का होगा, इस तरह से बारह नंबर के क्वेश्चन होंगे। वेरी अति लघुतात्मक प्रश्न हो गए जिसमें आपको तीस शब्दों में उत्तर देना होगा, बीस से तीस शब्दों में उत्तर देना है। फिर है long short answer, short answer में जिसके अंतर्गत आपको चालीस से पचास शब्दों में आंसर देना है, ठीक है। तो ये ये छः प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन नंबर का प्रत्येक प्रश्न रहेगा, इस तरह अट्ठारह नंबर का प्रश्न रहेगा, यानी कि छः क्वेश्चन है, प्रत्येक क्वेश्चन का तीन नंबर मिलेगा प्रत्येक क्वेश्चन के आंसर का, तो कितने हो गए छत्तीस अट्ठारह, तो अट्ठारह नंबर का हो गया, है ना। फिर है लॉन्ग आंसर टाइप, ठीक है, तो जो आपको दो ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन छः नंबर का होगा और उसके कितने नंबर मिलेंगे, बारह नंबर, ठीक है, बारह नंबर हो गए।
तो देखो मैप आपसे पूछा जाएगा तो मैप के अंतर्गत आपको जो है स्किल मैप के अंतर्गत आपको दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, जिसमें आपको मैप में आपको जो दो क्वेश्चन हैं वो प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का होगा। इस तरह से आठ टोटल आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आपको अच्छे से मैप की तैयारी करनी है। मैप की तैयारी के लिए आप क्या कीजिएगा, आपके जो पाठों के अंदर जो भी नक्शे दे रखे हैं, मैप दे रखे हैं, भारत का नक्शा उसमें मान लो भौतिक विभाजन कर रखा है या फिर उसमें नदियों के बारे में बता रखा है, तो और उनको आप अच्छे से पढ़िएगा। भारत की राज्य है, राजधानियाँ हैं, ठीक है, उनको पढ़ के जाइएगा। तो वो आपको समझना है और स्थान को याद करना है, कहाँ पर कौन सा स्थान स्थित है, कौन सी नदियाँ स्थित है, कौन सा पहाड़ है, ठीक है, तो वही उसमें पूछा जाएगा, वो आपको भर के आना है। बहुत आसान है, आपको भारत का नक्शे की तैयारी करनी है। तो इस तरह से आपको कंप्लीट कर देना है। तो आगे बात समझ में, ठीक है, तो इस तरह से आपको अपनी पूरी तैयारी करके जानी है, नक्शे को आपको समझना है। तो, तो ये है आपका सामाजिक विज्ञान का बफरिकेशन, मैंने क्वेश्चन पेपर बता दिया है, ठीक है। इसके अलावा मैंने क्वेश्चन पेपर के अलावा आपको Marking Scheme बता दी है। तो ये तो चलो ये वेटेज ऑफ बाई है ना कंटेंट दे रखा है कि ये आपके काम का नहीं है, चलो आप फिर भी समझा देती हूँ। इंडिया एंड वर्ल्ड है ना, ठोक द एज ए है ना, एज ए यानी कि उनके उनके बारे में ये बत्तीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। ये आपके टोटल जो आपके मॉड्यूल्स है उस मॉड्यूल का विभाजन किया गया है, चार मॉड्यूल में बांटा गया है आपके पूरी किताब को, आपके पूरे पाठ्यक्रम को। तो ये उसके बारे में बता रखा है, ठीक है। आगे बात समझ में, तो इस तरह से आपको तैयारी करनी है। तो मैंने सामाजिक विज्ञान का बफरिकेशन बता दिया है, तो स्टूडेंट कन्फ्यूजन ना हो, पूरे सत्ताईस के सत्ताईस चैप्टर ना पढ़े, सिर्फ सोलह चैप्टर की तैयारी एन स्टूडेंट को करना है और अपने अच्छे से तैयारी कीजिए। उन सारांश वाले चैप्टर को पढ़िए, अपने बुक से पढ़िए, और मैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी इसके ले आऊँगी जितना मुझे लगेगा, ठीक है। लेकिन पढ़ना आप ही को है, अच्छे से पढ़ के जाइए, समझ के जाइए और आराम से क्वेश्चन पेपर करके आइए। कॉन्फिडेंस रखिए अपने ऊपर, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।